नमस्कार दोस्तों, जय माता माता जी, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Astro Sach में। दोस्तों, भगवान विष्णु जी और धन की देवी माता लक्ष्मी की कृपा से 9 नवंबर 2023 को रमा एकादशी के दिन बना दें वह दुर्लभ महाशुभ संयोग, सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग, महालक्ष्मी योग। 12 राशियों में से 6 राशियां होंगी करोड़पति मालामाल जी। हाँ दोस्तों, भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी की कृपा से 12 राशियों में से 6 राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है और यह राशि वाले एकादशी के दिन ढंग से मालामाल होने वाले हैं। यह 6 राशियां करोड़पति बनने वाली है। इन 6 राशि वालों को स्वयं विधाता भी नहीं रोक सकते। अब करोड़पति बनने से, मालामाल बनने से, जी हां दोस्तों, आपको बता दें, हिंदू शास्त्रों के अनुसार हर व्रत का अपना महत्व और लाभ होता है। ऐसा माना जाता है कि व्रत रखने से भगवान का दिव्य आशीर्वाद मिलता है और भक्तों पर सुख और समृद्धि की वर्षा होती है। सभी व्रतों में एकादशी वक्त का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। हर वर्ष 24 एकादशी होती है। कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी ग्यारह ग्यारहवें दिन को रमा एकादशी मनाई जाती है। आर्थिक माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी या ग्यारहवें दिन को रमा एकादशी मनाई जाती है। इस बार 9 नवंबर गुरुवार को रमा एकादशी पर रही है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है और उन्हें समर्पित व्रत रखा जाता है। इस व्रत को करने से सभी पापों से मुक्ति मिलती है और सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। दोस्तों, आपको बता दें, पंचांग के अनुसार एकादशी तिथि का समय 8 नवंबर सुबह आठ बजकर तीस बजे से 9 नवंबर सुबह दस बजकर बयालीस शून्य शून्य बजे तक रहेगा। बता दें कि रमा एकादशी के दिन प्रातःकाल स्नान के बाद व्रत का संकल्प लेना चाहिए और भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। पूजन में भगवान विष्णु को धूप, तुलसी के पत्तों दी, फूल फूल और फल आदि अर्पित करना चाहिए। रात्रि में भगवान विष्णु का भजन कीर्तन या जागरण करना चाहिए। एकादशी के अगले दिन द्वादशी पर पूजन के बाद जरूरतमंद व्यक्ति या ब्राह्मण को भोजन और दान दक्षिणा देकर अंत में भोजन करके व्रत खोलना चाहिए। पद्म पुराण में उल्लेखित वर्णन के अनुसार रमा एकादशी व्रत गांधी और चिंतामणि के समान फल देता है। इस व्रत को करने से मनुष्य की सभी पाप कर्मों का नाश होता है और उसे पुण्य फल की प्राप्ति होती है। इस व्रत के प्रभाव से धन धान्य की कमी दूर होती है। तो उस तो आपको हम बता एन कि इस दिन यानी एकादशी के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग, रविपुष्य योग, अमृत सिद्धि योग, महालक्ष्मी योग का निर्माण हुआ है, जिसमें से 12 राशियों में से कुछ राशि वालों को धन लाभ प्राप्ति के योग बन रहे हैं। यह राशि वाले धन से मालामाल होने वाले हैं और अब करोड़पति बनने से नहीं कोई नहीं रोक सकता। इन राशि वालों को स्वयं विधाता भी नहीं रोक सकते। भगवान विष्णु और माता की लक्ष्मी की कृपा इन पर हो गई है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। वे भाग्यशाली राशियां कौन कौन सी है? दोस्तों, आजकल की दुनिया में मनुष्य के लिए पैसा बहुत ही जरूरी चीज हो गई है। बिना पैसे के मनुष्य कोई भी कार्य करने में समर्थ नहीं हो पाता है। यदि किसी भी कार्य की शुरुआत की जाती है तो उसमें धन की आवश्यकता जरूर पड़ती है।
बिना धन के कोई भी कार्य संपन्न हो ही नहीं पाता। हर व्यक्ति चाहता है कि उसके जीवन में धन की कभी भी कोई कमी ना हो। वो अपना जीवन सुख वैभव के साथ व्यतीत करना चाहता है, जिसके लिए वह दिन रात कड़ी मेहनत भी करता है, जिससे वह बहुत सारा धन अर्जित कर सकी, अर्जित कर सके। परंतु इतनी मेहनत करने के बावजूद भी मनुष्य को सफलता प्राप्त नहीं हो पाती और वे सोच में पड़ जाता है, इतनी मेहनत करने के बावजूद भी सफलता हासिल क्यों नहीं हो पाई। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मनुष्य को मेहनत करने के साथ साथ उसकी किस्मत भी उसके साथ होनी चाहिए, क्योंकि यदि किस्मत साथ न दे मनुष्य को जीवन में सफलता नहीं मिल पाती, और यदि किस्मत साथ दे तो मनुष्य अपनी कम मेहनत में ही अपनी इच्छा अनुसार सफलता प्राप्त कर सकता है। उसको सभी सुख वैभव की वस्तुएं प्राप्त हो जाती है। हिंदू धर्म में ग्रह नक्षत्रों और राज्यों को बहुत ज्यादा महत्व दिया जाता है। यदि ग्रह हों या फिर किसी नक्षत्र पर भी छोटा सा छोटा या बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है तो इसका सीधा असर व्यक्ति के जीवन पर भी देखने को मिलता है। कुछ लोगों पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ता है तो वहीं कुछ लोगों पर इसका बुरा समय के साथ साथ व्यक्ति को उसके जीवन में बहुत से बदलाव देखने को मिलते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी राशियों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जिनकी सोई हुई किस्मत अब भगवान श्री हरि विष्णु और मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से चमकने वाली है और इन राशि वालों के जीवन के अच्छे दिनों की शुरुआत होने वाली है। जी हां दोस्तों, इन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से बात करें तो पहली राशि की पहली राशि की तो पहली राशि है मकर राशि। मकर राशि वालों को बता दें कि मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी आपके ऊपर बहुत मेहरबान हो रहे हैं और इनके आशीर्वाद से आपके जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं। भगवान विष्णु और महालक्ष्मी की कृपा दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेगी, जिसकी वजह से ही आपको जो भी कार्य आप सफलता प्राप्त करना चाहते हैं वे कार्य आपके लिए सफल होंगे। सालों साल से आपके रुके हुए कार्य अब सफलतापूर्वक पूरे होंगे। अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वह पैसा भी आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है। आप अपनी सभी कर्जों से मुक्ति पाने में कामयाब भी रहेंगे। आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल होंगी। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनी रहेंगी। व्यापार में अचानक धन लाभ होगा और सुख शांति का वातावरण आपके घर में बना हुआ रहेगा। साथ ही साथ मकर राशि वालों, आपके ऊपर भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहेंगी। हालांकि इस राशि के लोग अपने उग्र स्वभाव पर थोड़ा संयम रखें, आपके लिए अच्छा रहेगा। दोस्तों, इस लिस्ट में अगली राशि की बात करें तो अगली राशि है मेष राशि। जी हाँ दोस्तों, मेष राशि वालों को बता दें कि इस समय शुभ महासंयोग से मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा से आपको अब लाभदायक समय देखने को मिल सकता है। आपके लिए इस समय में अब लाभदायक स्थितियां बनी हुई है। आपके लिए धन लाभ के अच्छे योग बनते दिखाई दे रहे हैं।
आपको अपने भविष्य के लिए जो योजनाएं आपने बनाए रखी है वे योजनाएं सफल होंगी और उन पर अमल करने का समय भी आ गया है। उन पर अमल करें, सफलता आपके हाथ लगेगी। साथ ही साथ अब आपको कहीं बड़े फायदे देखने को मिलेंगे। व्यवसाय के नए रास्ते बनते नजर आएंगे। जो व्यक्ति नौकरी पेशा वाले हैं उनको पद में उन्नति मिलेगी और उच्च अधिकारियों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही साथ समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। साथ ही साथ संतान प्राप्ति के इच्छुक लोगों को संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा। माता पिता का आशीर्वाद आपको बड़ी ऊंचाइयों पर लेकर जाएगा। इन राशि वालों को मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से समय आपके लिए अनुकूल है। समय का भरपूर लाभ उठाएं। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वो खुशनसीब और भाग्यशाली राशि है, कन्या राशि। कन्या राशि वालों को बता दें, भगवान विष्णु और महालक्ष्मी के आशीर्वाद से अब इस समय खुशियों की सौगात लेकर आया है। जी हां दोस्तों, आपके लिए बहुत ही लाभदायक समय सिद्ध होगा। जी हां दोस्तों, परिवार में सुख शांति आएगी। आप यह रुके हुए समस्त कार्य अब समय पर पूरे हो जाएंगे। जीवन साथी से प्रेम बढ़ेगा। संतान पक्ष से कोई बड़ी खुशखबरी मिलने से मन आपका बहुत प्रसन्न रहेगा। भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेगी, जिसकी वजह से आपके घर परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा। परिवार में कुछ नई चीजों का आगमन भी हो सकता है, जिसकी वजह से आपके घर परिवार में सुख शांति का वातावरण रहेगा। साथ ही साथ जो लोग व्यापारी है उनको व्यापार में अधिक मुनाफा देखने को मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों को नौकरी से संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। भगवान विष्णु और महालक्ष्मी की कृपा से समय आपके लिए कन्या राशि वालों बहुत ही लाभदायक रहने वाला है। अब बात करते हैं अगली बार भाग्यशाली राशि की, तो वो है मीन राशि। दोस्तों, मीन राशि वालों को बता दें, भगवान विष्णु और महालक्ष्मी अत्यंत मेहरबान है। अत्यधिक कृपा आपके ऊपर बन रही है। मीन राशि वालों, भगवान श्री हरि विष्णु और महालक्ष्मी का नाम लेकर कोई भी कार्य शुरू करेंगे या नया कोई बिजनेस शुरू करेंगे, आपको उसमें अवश्य ही बड़ी सफलता प्राप्त होगी। आपके साथ आप सामाजिक रूप से अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब होंगे। साथ ही साथ छात्रों के लिए शिक्षा के क्षेत्र में प्रगति के योग बन रहे हैं। परिवार का पूरा सहयोग मिलेगा। जी हां दोस्तों, कहना गलत नहीं होगा। मीन राशि वालों, अब आपको वे सभी खुशियां प्राप्त होंगी जिसके आप हकदार हैं। भगवान विष्णु और महालक्ष्मी की कृपा से आपको अब अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताएं प्राप्त होने वाली है। दोस्तों, अब बात करते हैं अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की, तो वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले लोगों को बता दें कि भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा से आपके लिए बहुत ही शुभ महासंयोग का निर्माण हो रहा है। इन राशि के लोगों के कार्य और विचारों में एकाग्रता और शांति रहेगी। आप लगातार सफलता की नई नई कीर्तिमान स्थापित करते हुए अपनी अलग पहचान बनाने में सफलता हासिल करेंगे। आप अपनी मेहनत से जो भी कार्य में लगे हुए हैं वे कार्य सफल होंगे। तो उस तो आपको बता दें, आपको धन लाभ प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं।
व्यवसाय में भारी धन लाभ आपको प्राप्त होगा। आप जल्द से जल्द कोई नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं, जिससे अपने घर परिवार में खुशियां बनी रहेंगी। भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा से कुंभ राशि वालों समय आपके लिए बेहद अनुकूल है। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं। दोस्तों, भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनी रहेंगी और घर परिवार में खुशियां आएंगी। बात करें अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की तो हो ही तुला राशि जी। हाँ दोस्तों, तुला राशि वाले लोगों को बता दें, आपके ऊपर भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बन रही है, जिसकी वजह से आपको अत्यंत भारी धन लाभ प्राप्ति होने की संभावना है। साथ ही साथ इस राशि के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में वृद्धि होगी। जो लोग नौकरी करते हैं उनको पद में तरक्की मिलेगी और साथ ही साथ वेतन वृद्धि के भी योग्य हैं। जो लोग विदेश में नौकरी करना चाहते हैं या विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपको इस समय सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। जी हां दोस्तों, इस राशि के लोगों की आय में वृद्धि होगी। जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान को संतान प्राप्ति का भी सुख अवश्य ही प्राप्त होने वाला है। साथ ही साथ आपका प्रेम जीवन, दाम्पत्य जीवन, वैवाहिक जीवन बहुत ही खुश में और आनंदपूर्वक रहने वाला है। दोस्तों बता दें, भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से तुला राशि वालों समय पूर्णतः आपके पक्ष में है। जिस भी कार्य में आप हाथ डालेंगे वे कार्य आपका अवश्य ही सफल होगा। इस समय का आप भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से आप न जाने दें। दोस्तों में बात करते हैं अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की तो वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों को बता दें, भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। आपके लिए बहुत अच्छा समय लेकर आने वाली है। आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, जिसकी वजह से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी। जी हां दोस्तों, आपको इस समय नए अवसर की तलाश है तो वह भी अवसर आपको प्राप्त होगा, जिसकी वजह से ही आपकी जो भी आप जो भी कार्य करेंगे वे सफल होते चले जाएंगे। आय के साधनों में वृद्धि होगी। साथ ही साथ यदि आप कोई नया व्यवसाय शुरू करने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वह योजना भी आपकी अवश्य सफल होगी। वृषभ राशि वाले लोगों को धन लाभ के लिए अनेकों अवसर प्राप्त भी होने वाले हैं। यूं कहें कि धन लाभ प्राप्ति भी आपके लिए धन लाभ प्राप्ति के अनेक योग्य बन रहे हैं। स्वयं वहां लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से इस समय आपके लिए अनुकूल है। आप लोगों को बता दें, आपके परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा, साथ ही साथ कारोबार में वृद्धि होगी। सा आज एक क्षेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी। अचानक से धन प्राप्ति आपको होने वाली है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। दोस्तों से बात करते हैं अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की तो वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले लोगों को बता दें, भगवान विष्णु और महालक्ष्मी की कृपा से आपको कोई शुभ संदेश मिलने के योग बन रहे हैं। आपके द्वारा की गई मेहनत का आपको अवश्य ही फायदा प्राप्त होगा। आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। आपके रुके हुए कार्य सफलतापूर्वक पूरे होंगे।
दोस्तों के साथ मेलजोल बढ़ेगा। साथ ही साथ इस राशि के व्यक्तियों को परिवार और जीवन साथी का पूरा सहयोग भी प्राप्त होने वाला है। आपकी मधुर वाणी की वजह से आपकी सभी अटके हुए कार्य सफलतापूर्वक पूरे होंगे। भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की अपार कृपा आपके ऊपर बन रही है, जिसकी वजह से आपकी धन संबंधित सभी परिस्थितियां दूर होंगी। जो भी आपके रुके कार्य है वे अब सफलतापूर्वक पूरे होंगे। वृश्चिक राशि वालों, मां लक्ष्मी और भगवान लक्ष्य भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से अब आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको अवश्य ही सफलता प्राप्त होगी। समय आपके लिए अनुकूल है, समय का भरपूर लाभ उठाएं। तो उस तो ये थी वो खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां जिसको भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब वह बहुत बड़ी खुशखबरी या प्राप्त होने वाली है। यूं कहें कि यह राशि वाले मालामाल होने वाले हैं। इनको अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताएं भगवान विष्णु और महालक्ष्मी के आशीर्वाद से अवश्य ही प्राप्त होने वाली है, जिससे इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महालक्ष्मी, जय श्री विष्णु अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।